Lok Sabha चुनाव के नतीजे आने के बाद आज चौथा दिन है और कल यानी 9 जून को नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेने जा रहे हैं। वहीं इंडिया ब्लॉक में भी बैठकों का और मुलाकातों का दौर जारी है। दिल्ली के अशोक होटल में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की अध्यक्षता में कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक होगी। इस बैठक में Sonia Gandhi, Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi समेत कई बड़े नेता शामिल होंगे। बैठक में चुनाव नतीजों पर चर्चा की जाएगी और शाम साढ़े पांच बजे संसद के सेंट्रल हॉल में कांग्रेस के लोकसभा और राज्यसभा सांसदों की बैठक होगी। इसके बाद खड़गे अशोक होटल में पार्टी नेताओं को डिनर भी देंगे। इस बीच समाजवादी पार्टी की भी एक महत्वपूर्ण बैठक होने वाली है। इस बैठक में पार्टी अध्यक्ष अखिलेश यादव अपने नए सांसदों से मुलाकात करेंगे। लखनऊ स्थित पार्टी कार्यालय के बाहर अखिलेश यादव की तस्वीर और सबके अखिलेश अयोध्या के अवधेश के नारे के साथ पोस्टर लगाए गए हैं। हरियाणा में कांग्रेस के साथ गठबंधन पर लड़ी आम आदमी पार्टी ने हार का ठीकरा कांग्रेस के सिर मढ़ दिया है। कुरुक्षेत्र सीट पर गठबंधन उम्मीदवार आपके सुशील गुप्ता भाजपा के नवीन जिंदल से हार गए थे। हार के दो दिन बाद ही आपके वरिष्ठ उपाध्यक्ष अनुराग ढांडा ने कैथल में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कांग्रेस नेताओं पर भीतरघात के आरोप लगाए। ढांडा ने कहा कि रणदीप सुरजेवाला ने भीतरघात किया, जिससे गठबंधन प्रत्याशी कैथल विधानसभा से सत्रह हजार वोटों से पीछे रह गए। उन्होंने कहा कि सुरजेवाला के बूथ से भी सुशील गुप्ता हार गए। कुरुक्षेत्र के गठबंधन प्रत्याशी रहे सुशील गुप्ता ने आप नेता अनुराग ढांडा के बयान को निजी बयान बताया है और कहा है कि इससे आपका कोई लेना देना नहीं है। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Janta Darbar News.